Hello friends, Divine Lights Association team के logical reasoning सेगमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं अपना alpha numeric symbol series topic. जी हाँ दोस्तों, ये है कुछ अलग हट के और इसमें क्वेश्चंस भी आपके लिए कठिन नहीं होंगे, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन नहीं लेने का, देने का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेगमेंट। लिखा हुआ है study the following alpha numeric series carefully and answer the questions given below. ठीक है, alphanumeric series को ध्यान से पढ़िए और उसके आधार पे क्वेश्चन के आंसर्स दीजिए। ठीक है, यही करना होगा आपको, राइट। चलिए सीरीज स्टार्ट होती है, ध्यान से सुनिएगा। S star seven B dollar G two eight U one and A V number F three five H at five Y five M three two D eight percent N two four. That's it, series finished. ठीक है, तो पहला जो है क्वेश्चन वो ये है, how many such numbers are there which is preceded by alphabets and followed by symbols. ठीक है, कितने नंबर हैं जिनके पहले अल्फाबेट आ रहा है, यानी A B C D character आ रहा है, और जिनके बाद सिंबल्स आ रहे हैं। कितने ऐसे नंबर हैं, जैसे मान लो नंबर है फाइव, अल्फाबेट है जी, फिर फाइव, फिर एट, ऐसे करके सिंबल होते हैं ना, at, dollar, copyright and exclamation, question mark, इस तरह के जो साइंस होते हैं वो सिंबल्स होते हैं। ठीक है, तो अब ये इस तरह का पैटर्न कितने जगह फॉलो किया गया है, ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन फिर से बोल रहे हैं। How many numbers are there which is preceded by alphabets and followed by symbols. तो यहाँ पे जो लिखा है वो एक ही ऐसा पैटर्न फॉलो हुआ है। ठीक है, आप इस तरह से देख लीजिएगा, जैसे हमने एग्जाम्पल दिया है। ठीक है, जी फाइव एट। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए Next, which element is nineteenth from the right end of the series? दाहिनी तरफ से उन्नीसवां नंबर किसका है? कोई अल्फाबेट हो सकता है, कोई नंबर हो सकता है, कोई सिंबल हो सकता है। उन्नीसवीं चीज क्या है दाहिनी तरफ से? वेरी गुड, वी, बिल्कुल ठीक। Next question, how many such symbols are there which is preceded by number and followed by vowel? देखो कितने ऐसे सिंबल्स हैं जिनके पहले नंबर आ रहा है और बाद में vowel A E I O U में से कुछ आ रहा है। यहाँ पे एक लिखा हुआ है, ठीक है, हमने जो देखा था वो एक था, ठीक। जैसे नंबर और वॉवल वाला पैटर्न है ना, मान लो इस तरह का आता है आपके पास, कोई हाथ लगता है eight at exclamation U, eight exclamation U, ठीक। तो भाई बीच में सिंबल है एक्सक्लेमेशन मार्क, पहले नंबर आ रहा है फिर बाद में यू आ रहा है, ठीक है, यू हो गया वावल। तो इस तरीके के कोई भी एग्जाम्पल्स आपको मिले, ध्यान से देख करके आप उसको यहाँ पे लिख सकते हैं। बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड है, लेकिन आपके लिए कंपैरेटिवली इजी क्वेश्चन है, इस तरह से क्वेश्चंस आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many such alphabets are there which is preceded and followed by same number? ठीक है, ऐसा, ऐसे कितने अल्फाबेट्स हैं जिनके पहले और जिनके बाद में एक ही नंबर आता है, सेम नंबर आता है, एक अल्फाबेट है, ठीक है। जैसे फाइव, फाइव वाई फाइव, ठीक है, इस तरह का एग्जाम्पल अगर मिल जाए आपको तो आप यहाँ लिख सकते हैं क्या, फाइव वाई फाइव। इस तरह के एग्जाम्पल को ध्यान से टिक करिएगा खोज खोज के, ठीक, कॉन्सेंट्रेट हो करके। Next, if all numbers are eliminated from the series then which element is eleventh from right end of the series. अगर हम सारे नंबर्स को सीरीज से हटा दें, ठीक है, केवल सिंबल और अल्फाबेट को लें, तो एलेवेंथ कौन सा चीज होगा राइट एंड से, यानी दाहिनी तरफ से ग्यारहवां कौन होगा अल्फाबेट या सिंबल में से?
आंसर इसका होगा यू. ठीक है, सारे नंबर्स को हटा करके आप सीरीज पढ़वाना राइट साइड से, ठीक है, दाहिनी तरफ से, तब आपको इसका आंसर बहुत आराम से मिल जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये सेगमेंट यहीं पर होता है समाप्त। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट ये करेंगे कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।